हरे कृष्णा, राधे राधे। सावन महीने की शुरुआत हो चुकी है और इस महीने पड़ने वाले हर व्रत और त्योहार का महत्व बहुत ही खास होता है। सावन महीने के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि पर कामिका एकादशी का व्रत रखा जाता है और एकादशी के दिन भगवान विष्णु की पूजा की जाती है। माना जाता है कि सावन महीने की कामिका एकादशी व्रत करने से भगवान शंकर भी प्रसन्न हो जाते हैं। मान्यताओं के अनुसार कामिका एकादशी पर व्रत करने और दान करने से पितरों को भी मोक्ष मिलता है और सभी पापों से भी मुक्ति मिल जाती है। कामिका एकादशी का अर्थ है सभी प्रकार की कामनाओं की पूर्ति करने वाली एकादशी। तो चलिए आपको बताते हैं इस बार कामिका एकादशी का व्रत कब रखा जाएगा, व्रत पारण करने का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा, इस दिन कौन कौन से शुभ मुहूर्त बन रहे हैं। स्कंद पुराण में वर्णन किया गया है कि सावन महीने के कृष्ण पक्ष में पड़ने वाली एकादशी पर व्रत, पूजा, दान करने से जाने अनजाने में हुए पाप नष्ट हो जाते हैं, लेकिन जानबूझकर दोबारा कोई पाप या अधर्म नहीं होगा, ऐसा संकल्प भगवान विष्णु के सामने लेने पर ही इसका फल मिलता है और ये व्रत साल की सभी एकादशियों में खास माना जाता है। पौराणिक कथा के अनुसार धर्मराज युधिष्ठिर ने महाभारत काल के समय भगवान श्री कृष्ण से कहा कि हे प्रभु, कृपा करके मुझे कामिका एकादशी का महत्व और वर्णन सुनाइए। तब भगवान श्री कृष्ण ने कहा कि हे धर्मराज, इस एकादशी व्रत की कथा स्वयं ब्रह्मा जी ने देवर्षि नारद को सुनाई थी, अतः मैं तुम्हें वही सुनाता हूँ। ब्रह्मा जी से एक बार नारद जी ने कामिका एकादशी की कथा सुनने की इच्छा प्रकट की। ब्रह्मा जी ने कहा कि हे नारद, कामिका एकादशी व्रत की कथा सुनने मात्र से वाजपेयी यज्ञ का फल मिलता है। जो भी इस दिन व्रत करता है या इस तिथि पर शंख, चक्र, गदाधारी भगवान विष्णु का पूजन करता है, उसे पुण्य फल की प्राप्ति अवश्य ही होती है। इतना ही नहीं, गंगा, काशी, नैमिषारण्य और पुष्कर जैसे तीर्थों में स्नान करने से किसी व्यक्ति को जो फल मिलता है वही भगवान विष्णु की पूजा करने से भी मिल जाता है। जिन लोगों को पापों से डर लगता है, ऐसे व्यक्तियों को कामिका एकादशी का व्रत अवश्य करना चाहिए। कामिका एकादशी का व्रत करने वाले भक्तों को कुयोनि में जन्म नहीं लेना पड़ता, ऐसा स्वयं भगवान ने कहा है। जो भी मनुष्य सच्चे मन से श्रद्धा भक्ति भाव से आज के दिन भगवान विष्णु को तुलसी पत्र अर्पित करते हैं, उन्हें भी कामिका एकादशी के दिन पुण्य फलों की प्राप्ति होती है। इस बार एकादशी तिथि प्रारंभ होगी 30 जुलाई मंगलवार शाम चार बजकर छियालीस मिनट से। एकादशी तिथि की समाप्ति होगी 31 जुलाई बुधवार दोपहर तीन बजकर पचपन मिनट तक, क्योंकि मंगलवार के दिन सुबह सूर्योदय से लेकर दोपहर तक दसवीं तिथि रहने वाली है।
इसीलिए दसवीं तिथि के नियमों का पालन मंगलवार को करके इकतीस जुलाई बुधवार को कामिका एकादशी का व्रत रखा जाएगा। सभी वैष्णव जन या गृहस्थ जन इसी दिन उपवास रखेंगे। एकादशी से एक दिन पहले नियमों का पालन करते हुए तुलसी पत्र या तुलसी मंजरी तोड़कर रख लेनी चाहिए, क्योंकि एकादशी के दिन तुलसी पत्र तोड़ना पाप माना जाता है। 31 जुलाई बुधवार को सूर्योदय होगा सुबह छह बजकर एक मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम सात बजकर पाँच मिनट पर, ब्रह्म मुहूर्त रहेगा सुबह चार बजकर चौबीस मिनट से पाँच बजकर बारह मिनट पर, अमृत काल रहेगा सुबह सात बजकर दो मिनट से आठ बजकर सैंतीस मिनट तक, राहु काल रहेगा दोपहर बारह बजे से डेढ़ बजे तक। इस बार एकादशी का व्रत ध्रुव योग में रखा जाएगा और ध्रुव योग इस दिन दोपहर दो बजकर तेरह मिनट पर समाप्त होगा। किसी भी शुभ काम को यदि ध्रुव योग में किया जाए तो उसमें सफलता अवश्य मिलती है। द्वादशी तिथि प्रारंभ होगी 31 जुलाई बुधवार को दोपहर तीन बजकर छप्पन मिनट से। द्वादशी तिथि समाप्त होगी एक अगस्त गुरुवार को दोपहर तीन बजकर उनतीस मिनट पर। एकादशी व्रत का पारण अगले दिन द्वादशी तिथि को सूर्योदय के बाद और हरिवासर का समय बीतने के बाद किया जाता है। एक अगस्त गुरुवार को सूर्योदय होगा सुबह छह बजकर एक मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम सात बजकर चार मिनट पर, ब्रह्म मुहूर्त रहेगा चार बजकर पच्चीस मिनट से पाँच बजकर तेरह मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त रहेगा दोपहर बारह बजकर सात मिनट से बारह बजकर उनसठ मिनट तक। राहु काल रहेगा दोपहर डेढ़ बजे से तीन बजे तक। ध्यान रखें कि द्वादशी तिथि में व्रत का पारणा करने से पहले अगर आप पूजा करते हैं वो ब्रह्म मुहूर्त में कर सकते हैं, क्योंकि निर्धारित मुहूर्त में आपको स्वयं व्रत का पारणा करना होता है। हरिवासर समाप्त होगा 31 जुलाई बुधवार को रात 9 बजे तक। मान्यताओं के अनुसार यदि हरिवासर के समय भगवान विष्णु के मंत्रों का जाप किया जाए या भगवान का ध्यान किया जाए तो उससे भगवान श्री हरि अत्यंत प्रसन्न हो जाते हैं। व्रत पारणा की तिथि और शुभ मुहूर्त रहेगा एक अगस्त गुरुवार को सुबह छह बजकर एक मिनट से साढ़े नौ बजे तक। इसी शुभ मुहूर्त में आप एकादशी का व्रत खोल सकते हैं। उपवास खोलने से पहले भगवान विष्णु को फल, मिठाई या फिर हलवे का भोग भी लगा सकते हैं। शुद्ध सात्विक घी से बने भोजन का भोग आप लगा सकते हैं। तुलसी पत्र साथ में जरूर रखें और उसी को प्रसाद रूप में ग्रहण करके आप व्रत का पारणा कर सकते हैं। इस बार गुरुवार के दिन व्रत का पारणा किया जाएगा। ऐसे में हो सकता है कि आपने गुरुवार का उपवास भी रखना हो। यदि आप दोनों ही व्रत रखना चाहते हैं तो आप एकादशी व्रत का पारणा गुरुवार को पहले करें। तुलसी पत्र, जल, पंच अमृत या केवल फलों से, फलों के जूस से आपको व्रत का पारणा करना चाहिए और उसके बाद अगले दिन व्रत की पूजा करके आपको दूसरे व्रत के नियमों का पालन प्रारंभ करना चाहिए। तो ये थी आज की वीडियो। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके इस दिन हमारे चैनल पर कथा भी जरूर सुनिएगा। जय श्री कृष्णा।